हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं नीरज सिंह और आपको बताने वाला हूं कि कल का आपको दोस्तों जो Engineering Physics का पेपर है इसमें एग्जैक्टली क्या क्वेश्चन आएगा, मोस्ट एक्यूरेट 99% श्योर क्वेश्चंस आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। इसके लिए दोस्तों वीडियो शुरू करने के पहले मैं आपको बता दूं कि इसके पहले हमने मुंबई यूनिवर्सिटी का फ्री crash course रखा था, जिसमें हमने जो क्वेश्चंस दिए थे एग्जाम में एग्जैक्टली वो सारे वही क्वेश्चंस आए थे। और इसी तरह दोस्तों आप सबके लिए हम लोग फ्री crash course कर लेकर आ रहे हैं। पूरे एग्जाम में क्या क्या एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है, most expected questions and previous year chapter wise question, ये सब दोस्तों आपका हमारे ऐप MID Pro पे फ्रीली मिल जाएगा, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। तो अभी तुरंत डाउनलोड कीजिएगा और हमारे व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए ताकि आप सारे अपडेट्स दोस्तों टाइम पे और सारे रिसोर्सेज दोस्तों पा सके। आइए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। मैं ऐसी कोई भी वीडियो नहीं बनाता जो आपका टाइम वेस्ट करे सिर्फ व्यू पाने के लिए। इस वीडियो में मैं जो आपको बताने वाला हूँ वो जरूर आपको एग्जाम में दोस्तों मार्क्स अपग्रेड करके देगा। और मैंने जो हमारे मैंने और हमारी टीम ने जो दोस्तों दो पेपर सेट डिजाइन किए हैं, अगर आप उसे सॉल्व कर लेते हैं, मैं आपको ये गारंटी देता हूं एग्जाम में आप 65 प्लस फिजिक्स में मतलब 100% गारंटी दे रहा हूं आपको कि सिर्फ दो पेपर सॉल्व कर लेने से आप एग्जाम में गारंटीड 65 प्लस आउट ऑफ 70 ला सकते हैं। तो आइए दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि ये पूरा जो एग्जाम आपका कल है इसका पेपर पैटर्न क्या है, मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन क्या है और क्या क्वेश्चंस आने वाले हैं। सो let's start. सो दोस्तों जैसा कि आपको पता होगा कि आपका जो पूरा पेपर है ये 70 मार्क्स का है, जिसमें चार मॉड्यूल्स आपको आने वाले हैं, quantum physics, semiconductor, super conductivity and nano particle. हर एक मॉड्यूल पे दोस्तों दो क्वेश्चंस होंगे, इस तरह टोटल आठ क्वेश्चंस आपको पेपर में दिखेंगे। जैसे जो सबसे पहला मॉड्यूल आपको आने वाला है which is quantum physics, syllabus के हिसाब से वो थर्ड मॉड्यूल है, दो मॉड्यूल आपको इन सेम में ऑलरेडी आ चुके हैं। तो दोस्तों क्वांटम फिजिक्स जो है वो question number one and question number two, यहां पर मैं आपको दिखाता हूं डिटेल में। तो ये दोस्तों हमने पेपर सेट डिजाइन किया हमारी टीम ने, जिसे आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप या ऐप पे पा सकते हो और एग्जैक्टली यही सारे क्वेश्चन एग्जाम में आएंगे। और मैं बात कर रहा हूं दोस्तों सिर्फ थियरी के लिए, न्यूमेरिकल के भी। तो दोस्तों यहाँ पर question number one and question number two अगर मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन देखेंगे तो एक क्वेश्चन सिक्स मार्क्स का और तीन question four marks, total eighteen marks. तो दोनों में से या तो क्वेश्चन वन करना है तो क्वेश्चन टू करना है। एग्जाम में आप वही क्वेश्चन को पहले कीजिएगा, मतलब दोनों में से उसे सिलेक्ट कीजिएगा जो कम टाइम कंज्यूमिंग है। और बात करते हैं सबसे मेन चीज की कि सर न्यूमेरिकल किस तरह के आएंगे। तो दोस्तों न्यूमेरिकल जो है वो अगर हम क्वांटम फिजिक्स की बात करें तो इसके अंदर a particle trapped in a potential infinite potential well, इस पे एक न्यूमेरिकल बनता है। हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी में न्यूमेरिकल बनता है, डी ब्रॉगली वेव पे न्यूमेरिकल बनता है। तो ये तीन कैटेगरी के न्यूमेरिकल बनते हैं और इसमें किस तरह के एग्जैक्टली न्यूमेरिकल पूछे जाएंगे आप सिर्फ ये दो मॉडल पेपर सॉल्व कर लीजिएगा, इसके ही वेरिएशन या एग्जैक्टली आपको यही न्यूमेरिकल एग्जाम में देखने को मिलेंगे गारंटीड। तो अगर आप ये सारे क्वेश्चंस कर लेते हैं एग्जाम में कोई भी न्यूमेरिकल दोस्तों आसानी से हैंडल कर सकते हैं। तो दोस्तों इसके बाद जो हमारे पास एक जो क्वेश्चन नंबर है थ्री एंड क्वेश्चन नंबर फोर, वो दोनों बेस्ड है हमारे सेमीकंडक्टर पे, लेकिन उसमें थोड़ा सा मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन 18 से 17 हो जाता है। तो आइए मैं आपको अब वो बताता हूँ। सो क्वेश्चन नंबर अगर दोस्तों आप थर्ड देखेंगे तो पहला क्वेश्चन सिक्स मार्क्स का, देन बाकी के दो फोर मार्क्स के, देन उसके बाद लास्ट क्वेश्चन थ्री मार्क्स का होगा। और इसके अंदर जो न्यूमेरिकल्स हैं वो कंडक्टिविटी, रेजिस्टिविटी, हॉल कोफिशिएंट और अभी तक क्योंकि 2019 के सिलेबस पे एक ही बार पेपर हुआ है तो एक्सपेक्टेड है फर्मी एनर्जी लेवल से क्वेश्चन आया। तो जो न्यूमेरिकल का कैटेगरी होगा ना वो हमने यहाँ पर जो न्यूमेरिकल दिया बस आप उतने करके जाइए, सिमिलर ही न्यूमेरिकल या एग्जैक्टली यही न्यूमेरिकल आपको एग्जाम में दिखेंगे। तो दोस्तों question number three and question number four ये दोनों सेमीकंडक्टर पे होगा। इसमें से कोई एक क्वेश्चन आपको करना है जो 17 मार्क्स कैरी करता है। मतलब अगर आप ये दो मॉड्यूल कर लेते हैं तो 17 प्लस 18 ऐसे कुल मिला करके आप देख सकते हैं कि इजीली आप 35 स्कोर कर सकते हैं। तो आइए मैं आपको दोस्तों आगे लेकर चलता हूं और समझाता हूं कि क्वेश्चन नंबर जो हमारा फिफ्थ और सिक्स्थ है इसका क्या डिस्ट्रीब्यूशन रहने वाला है। तो जैसा मैंने थ्री और फोर के बारे में बता दिया, दोनों जो है वो सेमीकंडक्टर पे रहेंगे। क्वेश्चन नंबर फाइव और क्वेश्चन नंबर सिक्स दोस्तों सुपर कंडक्टिविटी से रिलेटेड रहेंगे, जिसमें न्यूमेरिकल एक ही कैटेगरी का एक्सपेक्टेड है, वो है क्रिटिकल टेम्परेचर पर, जो यहाँ पर मैंने दे रखा है। दोस्तों इसमें marks distribution exactly question number one जैसा होगा, यानी टोटल 18 मार्क्स, मतलब सुपर कंडक्टर वाला जो मॉड्यूल है वो 18 मार्क्स रखता है। इसके बाद दोस्तों जैसा मैंने बताया फाइव और सिक्स दोनों सुपर कंडक्टर पे बेस्ड हो गए, किसी भी एक को आपको करना है। तो अगर आप न्यूमेरिकल छोड़ भी देते हैं तो जिस बीट में न्यूमेरिकल रहेगा आप उसको अवॉइड करके दूसरा बीट अटेम्प्ट कर सकते हो। ओके, तो इसमें दोनों बीट में न्यूमेरिकल आएगा, इसकी प्रोबेबिलिटी बहुत कम है। दोस्तों इसके बाद लास्ट जो आपका मॉड्यूल है which is super conductor and sorry I am sorry nano particle, right. तो इसका मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन अगेन सत्रह मार्क्स का, ये एटीन का था वो फिर सत्रह का होगा। तो आइए मैं आपको वो दिखा देता हूं। दोस्तों जो मॉड्यूल नंबर हमारा सेवेंथ है इसमें दो टाइप के न्यूमेरिकल एक्सपेक्टेड है, एक फ्लॉ डिटेक्शन पे, एक अल्ट्रासोनिक, मतलब अल्ट्रासोनिक के जरिए flaw detection and thickness detection. तो आप देखेंगे एक बिट में थिकनेस और एक में फ्लॉ डिटेक्शन के न्यूमेरिकल पूछे जा सकते हैं। और ये पेपर सेट में हमने दोस्तों जो न्यूमेरिकल दिया है उतना बस आप कीजिए, मोर देन सफिशिएंट है। इसमें जो क्वेश्चन है थ्योरी लास्ट मॉडल के फिक्स्ड एक थोड़ी क्वेश्चन आएंगे। हमने जो दो पेपर मॉडल सेट में दिया है उतना करने से उसके बाहर का कोई भी क्वेश्चन एग्जाम में आपको नहीं दिखेगा। एक बार फिर से बता दूं कि ये पेपर मॉडल दोस्तों आप MID Pro App से डाउनलोड कर सकते हैं और डाउनलोड करने के बाद दोस्तों इसी पेपर सेट में अगर आप नीचे जाएंगे तो व्हाट्सएप का लिंक भी यहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं, या इस, इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको व्हाट्सएप का लिंक मिल जाएगा। जल्द से जल्द ज्वाइन कीजिए ताकि आगे के जो बचे हुए पेपर्स हैं ENGINEERING मैथमेटिक्स, मैकेनिक्स, पाइथन या आपने जो भी सब्जेक्ट लिया हुआ है SME की अगर हम लोग बात करें, इन सब के मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन और मॉडल पेपर मैं आपको दे सकूं और सारे अपडेट्स आप टाइम पे पा सके, तो जल्द से जल्द हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करना भूलिएगा नहीं। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, जो आपका नेक्स्ट पेपर है ENGINEERING मैथमेटिक्स वन, उसके स्ट्रेटेजी और उसके पेपर सेट के बारे में आपको बताऊंगा आप, आपके फिजिक्स एग्जाम के बाद। बहुत बहुत धन्यवाद।